हमें एक सेट दे रखा है जिसमें तीन एलिमेंट हैं और वो जो सेट है लीनियरली डिपेंडेंट है। तो हमें बताना है कि x की वैल्यू क्या होगी। तो सबसे पहले मैं एलिमेंट्स लिख लेता हूँ, x minus one minus x zero, ये पहला Matrix है। दूसरा Matrix है zero x minus one x और थर्ड Matrix है वन वन माइनस वन ज़ीरो। इस तरह से तीन Matrix हमें दे रखे हैं। अब आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसकी जो लास्ट एंट्री है और यहाँ पर जो ज़ीरो एंट्री है वो यहाँ पर है। तो किसी भी तरह से ज़ीरो एंट्री अगर डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन पर है तो अगर हम एक को स्केल्ड करेंगे तो दूसरा उसका स्केलर मल्टीपल नहीं आएगा। तो ये तो एक दूसरे के मल्टीपल नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ कि पहला और आखिर वाला मल्टीपल हो सकता है क्योंकि ज़ीरो सेम पोजीशन पर है, आप देख सकते हैं। तो इनको सबसे पहले मैं रीराइट कर लेता हूँ, x minus one minus x zero और वन वन माइनस वन ज़ीरो, ये दो हमारे मैट्रिसेज हैं और इनके अब आप देखिए ज़ीरो जो है सेम पोजीशन पर है। अगर मैं फर्स्ट Matrix को माइनस वन से मल्टीप्लाई करता हूँ तो मुझे रिटर्न क्या होगा, माइनस एक्स एक्स वन ज़ीरो। और ये जो था अब आप देखिए दोनों की लास्ट रो सेम हो गई है। अब आप यहाँ से देख सकते हैं कि x का जो वैल्यू है वो क्या है, माइनस वन।